Hello everyone, welcome to Rupa's passion world. दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ एक amazing hair care remedy share करने वाली हूँ, जो कि आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाएगा, जड़ों से मजबूत बनाएगा, लंबा घना बनाने में मदद करेगा। तो चलिए हेयर मास्क को बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए बनाना। जी हाँ दोस्तों, बनाना में ढेर सारे विटामिन मिनरल्स होते हैं जो कि आपकी फ्रीजी, रूखे, डैमेज बालों को रिपेयर करती है, आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाती है, नेचुरल कंडीशनिंग की काम करती है और आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाती है। इसके लिए हमें यहाँ पर चाहिए एक बनाना और उसे छोटे-छोटे पीसेस में मैंने कट कर लिया है। दोस्तों, आज कल हमारे हेयर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है और इसके लिए हम पार्लर जाते हैं, ढेर सारे हेयर स्पा या फिर ट्रीटमेंट करवाते हैं या फिर बहुत सारी महंगी महंगी चीज़ें अपने हेयर के लिए अप्लाई करते हैं, जिसमें कि फुल ऑफ केमिकल होता है। कुछ समय के लिए वो हमारे हेयर को ठीक तो करती है, लेकिन अल्टीमेटली वो हमारे हेयर को डैमेज करती है। इसीलिए मैं एक ऐसा नेचुरल हेयर पैक आपके साथ शेयर करूंगी जो कि आपकी हेयर को परमानेंटली ठीक करने में मदद करेगा, डैमेज को रिपेयर करेगा। तो मैंने यहाँ पर एक बनाना ले लिया था, उसे पीस करके मैंने मिक्सी में अच्छी तरह से उसे ब्लेंड कर लिया है। मैंने यहाँ पर बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है, सिर्फ बनाना को ब्लेंड कर लिया है। अ, अगर आप ज़रूरत समझे तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादा अगर पतला बना लेंगे ना तो अप्लाई करने में थोड़ा सा मेसी हो जाएगा, प्रॉब्लम हो गया। तो नेक्स्ट मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, एक कॉटन कपड़े की मदद से मैं अच्छी तरह से इसे फिल्ट्रेशन कर रही हूँ, क्योंकि बनाना का अगर छोटे-छोटे पीस या फिर आ, कुछ रह जाता है तो फिर बालों में अप्लाई करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। तो मैंने अच्छी तरह से बनाना को ब्लेंड कर लिया है और उसे छान लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एग। जी हाँ दोस्तों, एग में भरपूर प्रोटीन होता है जो कि आपके हेयर फॉलिकल्स को मजबूत बनाता है, डैमेज हेयर को रिपेयर करती है और नेचुरल कंडीशनर का भी काम करता है। पार्लर में जाके महंगे महंगे स्पा करवाने के बाद आपको जैसे सिल्की और सॉफ्टनेस महसूस होता है ना अपने बालों में, वही सॉफ्टनेस, सिल्कीनेस आपको अपने बालों में महसूस होगा, लेकिन वो भी ज़्यादा पैसा ना खर्च करते हुए सिर्फ दस रुपये खर्च करके और नेचुरल तरीके से, जो कि आपके बालों को परमानेंटली ठीक करेगा, बिना कोई डैमेज किए हुए आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाएगा और बालों को मजबूत बनाएगा, उसे पोषण देगा। अब अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है। ये आ, आपके बालों को ना सिल्की शाइनी बनाएगा, जड़ों से मजबूत बनाएगा। अगर आपके बाल बहुत ही रूखे सूखे, बेजान, फ्रीजी है, रफ है, अनमैनेजेबल है, तो इन सारे प्रॉब्लम को दूर करके आपको एकदम silky, shiny, smooth and manageable hair provide करेगा। अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आ, मैंने यहाँ पर दो एक मिक्स किया है, आप चाहे तो एक एक भी मिक्स कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें यहाँ पर डालना है हनी।
मैंने यहाँ पर करीबन दो चम्मच हनी डाला है। हनी एक नेचुरल कंडीशनर का काम करता है। हनी आपके हेयर डैमेज को रिपेयर करता है। अगर आपके स्कैल्प में इन्फेक्शन है, उसे भी कम करने में मदद करती है। हनी में ढेर सारे विटामिन, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो कि आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाती है, स्कैल्प में जो इन्फेक्शन है उसे कम करने में मदद करती है और बालों को जड़ से मजबूत बनाती है। अब इन सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, तो फिर हमारा जो हेयर मास्क है, जो पैक है, वो बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगा। आप इसे हफ्ते में एक बार या फिर दो बार अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह से अप्लाई कर लेना है। और इसे अप्लाई करने का तरीका बहुत ही आसान है दोस्तों। सबसे पहले आप अपने बालों को कम कर लीजिए ताकि बहुत ही अच्छी तरीके से आप इसे अप्लाई कर सकें। और सबसे अच्छा है अगर आप रात को ना ऑयल मसाज करेंगे तो। मैंने ओवर मैंने मेरे हेयर में कोकोनट ऑयल को मसाज किया था रात को, जो कि मैंने मैं शूट करना भूल गई थी, इसीलिए आप सबको बता रही हूँ। मैंने ओवरनाइट कोकोनट ऑयल को मसाज कर लिया था मेरे हेयर में। अब क्या कर रही हूँ, जो बनाना मास्क मैंने बनाया है वो अच्छी तरह से अप्लाई कर रही हूँ। आपको इसे जड़ों से लेकर एकदम टिप्स तक अप्लाई कर लेना है। ये आपके बालों को जो फ्रिजीनेस है, जो ड्राइनेस है या फिर जो रूखापन है उसे दूर करने में मदद करेगा। अगर आपके दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम है या फिर बाल बहुत ज़्यादा टूटते झड़ते हैं, बालों में बिल्कुल शाइन नहीं है, इन सारे प्रॉब्लम को दूर करेगा। आपके बालों को सिल्की शाइनी बनाने में मदद करेगा। पार्लर जाके आप जब हेयर स्पा करते हैं ना, उसके बाद बालों में जैसा स्मूथनेस, सिल्कीनेस और शाइन आ जाता है ना, बिल्कुल वैसा ही आ जाएगा। इसे पूरी तरह से अपने हेयर की लेंथ में और जड़ों में अप्लाई करने के बाद आप एक बन बना लीजिए। उसके बाद इसे शैम्पू से अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। हफ्ते में एक बार या दो बार आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाएगा और आपके बालों की जितनी भी प्रॉब्लम है ना, वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी और आपके बाल एकदम लंबे, शाइनी, घने और मजबूत बन जाएंगे। तो चलिए अब मैं इसे धो के दिखाती हूँ। मैंने शैम्पू इस्तेमाल किया है। आप जो शैम्पू इस्तेमाल करते हैं उसे अपने बालों को अच्छी तरह से क्लीन कर लिए। उसके बाद आप रिजल्ट देख सकते हैं कितनी silky और शाइनी, स्मूथ और मैनेजेबल बन गया है। मास्क को ट्राई करना दोस्तों, कैसा रिजल्ट मिला है ज़रूर कमेंट करके बताना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए।